कि आप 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 हार्दिक स्वागत है आज आए हम प्रेणाइस तल जो नोड़ा के अंदर गोतम बुद्ध नगर के अंदर है और आज यहां बहुत तादात के अंदर आप यह देख रहे हैं कि यहां पब्लिक आ रहे हैं और बहुत समाद से संबंदिद आज इस पारक को दे टिकेट लेकर सभी लोग अनुसासित का पालन अनुसासित का पालन करने वाले लोग हैं और टिकेट लेकर सभी लोग आज प्रेणाइस तल के अंदर जा रहे हैं आज क्या ऐसी खासियत है कि जो आज लोग इस पारक के अंदर आए हैं यह खासियत यह है कि आज के दिन उसके बाद किसी चीज को चलाने के लिए, किसी धर्म को चलाने के लिए, किसी मज़ब को चलाने के लिए, किसी देश को चलाने के लिए उसके लिए एक संभीधान होता है और संभीधान के तहट कोई चीज चलाई जाती है, मज़ब चलाई जाते हैं उसी के तहट जब 26 नवंबर को बाबा साम ने संवीधान दिया था, पूर रूप से जो लागु हुआ, वो आज के दिन 26 जनवरी सन 1950 को संवीधान लागु हुआ, उसे के तहट बाब साम ने जो अधिकार दिये थे, समझ भारतवासियों को, समझ हिंदुश्टानी को जो अधिकार दिये थ यह जो पार्व का देख रहे हैं हम गेट केंड एंट्री करेंगे यह दलीद प्ररणाक केंद्र जिब भी वह समाज पॉइटवी की सरकार थी मायाबती की सरकार थी उस द्रहान मैं अपनी सब्सक्द कार चाय ्कार्य का कर दोरान इस पारिकांथ भरी वह पाइटी की सरकार थी मायाबती की सरकार थी उस दोरान मायाबती जिने अपनी कारेकाल के दोरान इस पारक का बनवाया था बहुत तादात के अंदर इस पारक के अंदर लोग देखने के लिए आते हैं बाबा साब के सम्मीधान के तहत जो अधिकार हमें मिले थे जो महिला को अधिकार मिले जो बहुजन को अधिकार मिले जो दलितों को अधिकार मिले उसके तहत आज बाबा सहाब को याद किया जा रहा है कि जिनों ने हमें गड़े में से खोध कर जहां मारी जो एक देनिया इस्तिती थी जो पीछे जाड़ुआ करती जी गले के अंदर हाड़ी हुआ करती थिए उसमिदान के तैसिक्षा के तहट वो सब को हटाया और आजी के दिन बाबा साफ डाक्टर भीम्रा अंबेट कर जीन पूर्ण अधिकार दिलाए चब्वी जनवरी से 1950 को पूर्ण उसमरा देश आजाद हुआ उसी के तहट सारे कानूं पूरा प्रदेश पूरा दे समिदान के चलाया जाता है हम अंदर प्रिवेस करते हैं कि इस पारक के अंदर हम देखते हैं कि बहन कुमारी मयवती जीन अपने सासनकाल के अंदर ऐसा क्या दर्साया आए जानकारी लेते कि यहां जो भीर बढ़का दिखाई दे रही है इतने बहुत आजात करने यह लोग पर्मन करने के लिए क्यों आए वापता नाम में अब्दल हनान में तोड़ा तोड़ा बात यह हां थोड़ा तोड़ा जानते हैं आप लोग यह क्यों आए रही है आफ गूमने आं कैसे जानका आपका दो लोग सबट कि इस अच्छा जगह है आ और यह क्यों और यह क्या कारण है हमारे बीच में कुछ लेड़ी है यह हम जानका ही लेते हैं मेरा नाम नीलम राहुल आप यह पूरे परिवार के साथ क्यों आए यह तो बहुत आज खुशी का दिन है जैसा कि सभी जानते हैं कि आज गर्चंत्र दिवस है और महानायक बाप अब बाबा साब ने जो समीधान लिखा था आज के दिने 26 जनवरी साथ 1950 को लागू किया था तो आप उसको सालिवरेट करने आये हैं जी उन्हीं की वजह से हम लोग देखिए भी नौकरी में हैं इतने उच्छे प्यदों पर हैं हमारे पापा जी हैं यह तो बहुत भड़ है जो कि आप लोग इतना उनको मान रहे हैं यह तो बताने वाली बात है नहीं महिलाओ के लिए तो बहुत बड़ा काम किया है आज उन्हीं की वजह से देखिए हम बिना घूंगटके खड़े हैं और पर लिखकर इस मुकाम तक पहुंचे हैं मैं केंद्री विद्याले में क से ही हम लोग यहां इस मुकाम पर पहुंचे हैं और कोशिच करेंगे कि हमारी जो बेटी है वह भी हमसे उचा जाए और महिलाओं के तरखी में आगे योगदान करें आपका नाम राजूरिया आरेस राजूरिया जी आप लोग यहां क्यों आए आपकी तो इतनी उमर हो गई आपको अगर में आराम करना चाहिए तो लेकिन आप इतनी उमर में यहां आये हैं उसका मुक्ष कारण यह है कि बाबस आपने जो लास्ट उनका कंकुलूजाने बुद्धिजम यहां अगरा आपको अपनी तरक्की करनी है तो आपको बुद्धिजम अपना अपना नहीं होगा देन नो अधर वे तो कि बिकॉजी डिलफ माइंड जी बाव साब ने का था एक बार के आर्थिक गुलामी से ज्यादा खतरनाक मांसुक गुलामी होती है तो आपको अपना उध़ार करना है तो बोद्धिजम की तरफ जा नहीं होगा और मांसि को WhatsApp को अपना नहीं पड़ेगा कर दो कर दो कर दो